आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं pregnancy report के बारे में। हम जानेंगे आप ये रिपोर्ट कैसे देख सकते हैं और कौन से वीक में जो बच्चा होता है उसका कौन सा ऑर्गन डेवलप होता है। तो हम इसे बहुत ही सिंपल भाषा में आपको समझाने की कोशिश करेंगे जिससे इसे कोई भी जान सकता है। पहले हम ये जान लेते हैं कि pregnancy के दौरान बच्चे को किस किस नाम से जाना जाता है। तो देखिए, जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है या फिर pregnancy कंफर्म हो जाती है तो हम बच्चे को जाइगोट कहते हैं, यानी कि स्टार्टिंग में बच्चे को जाइगोट कहा जाता है। उसके बाद आठ हफ्तों तक या फिर दो महीने तक, दो महीने तक बच्चे को एम्ब्रियो कहा जाता है। इसके बाद नब्बे हफ्ते से लेकर उसके जन्म तक बच्चे को fetus कहा जाता है। तो ये तीनों टर्म आपको पता होनी चाहिए। देखिए, pregnancy को देखने के लिए या फिर बच्चे को देखने के लिए दो तरह के ultrasound कराए जाते हैं। एक ultrasound होता है पेट का ultrasound, जिसे हम कहते हैं ट्रांस एब्डोमिनल ultrasound, और दूसरा होता है टीवीएस या फिर ट्रांस वेजाइनल ultrasound. तो इनमें अंतर क्या है? देखिए, स्टार्टिंग फेज में यदि हम पेट का ultrasound कराते हैं तो उसमें बच्चा दिखाई नहीं देता या फिर उसमें pregnancy शो नहीं होती है। लेकिन यदि हम टीवीएस कराते हैं तो हमें चार हफ्तों के अंदर ही pregnancy शो हो जाती है, जबकि पेट के ultrasound में कम से कम पाँच या छः हफ्ते के बाद ही pregnancy या फिर बच्चा शो होता है, दिखाई देता है। देखिए, जब हम चार या पाँच हफ्ते में टीवीएस कराते हैं या फिर ट्रांस वेजाइनल सोनोग्राफी कराते हैं तो हमें एक गेस्टेशनल सैक दिखाई देता है, यानी कि हम इसे पानी की थैली भी कह सकते हैं, और इसके अंदर एक योक सैक दिखाई देता है। तो योक सैक क्या होता है? ये बच्चे की स्टार्टिंग स्टेज होती है। तो यहाँ पर हम ये मान सकते हैं कि बच्चा हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है, यानी कि pregnancy हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो चुकी है। देखिए, रिपोर्ट को देखने से पहले हम ये जान लेते हैं कि कौन से हफ्ते में बच्चे का कौन सा ऑर्गन डेवलप होता है या बनता है, तो ये भी हमें जानना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, स्टार्टिंग के पहले से दूसरे हफ्ते में एम्ब्रियो का डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है या फिर इम्प्लांटेशन स्टार्ट हो जाता है। जबकि तीसरे हफ्ते में क्या होता है, तीसरे हफ्ते में दो चीज़ें बनती हैं बच्चे में। एक तो उसका सेंट्रल नर्वस सिस्टम डेवलप हो जाता है या बन जाता है, और दूसरा उसका दिल भी यहाँ पर बनना स्टार्ट हो जाता है। फोर्थ वीक में उसकी आंखें बन जाती हैं और फोर्थ से फिफ्थ वीक में बच्चे के हाथ पैर भी बनना स्टार्ट हो जाते हैं। इसके बाद छठे हफ्ते में बच्चे के दांत बनना स्टार्ट हो जाते हैं, जबकि सातवें से आठवें हफ्ते में बच्चे में फेरिंजल प्लेट्स बनना स्टार्ट हो जाती हैं और बारहवें हफ्ते में बच्चे के एक्सटर्नल जेनिटल्स बनना स्टार्ट हो जाते हैं, जबकि सोलहवें से अड़तीसवें हफ्ते तक यानी कि आखिरी हफ्ते तक उसके ब्रेन का डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है और आखिरी में उसका ब्रेन पूरी तरह से डेवलप हो जाता है। तो अब हम रिपोर्ट को समझ लेते हैं। देखिए, ये एक अर्ली pregnancy की रिपोर्ट है, इसे हम समझ लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे लिखा है uterus is gravid, यानी कि uterus प्रेग्नेंट हो चुका है या फिर ये महिला गर्भवती हो चुकी है। यहाँ पे लिखा हुआ है single live fetus is seen in a gestational sac in gravid uterus, यानी कि यहाँ पे लिखा हुआ है जो गेस्टेशनल सैक होता है या पानी की थैली होती है उसमें एक जीवित Fetus देखा गया है। देन यहाँ पे लिखा है fetal cardiac present and regular, यानी कि जो बच्चे का हार्ट है या फिर दिल है वो उसमें है और वो बिल्कुल रेगुलर है। यहाँ पे लिखा है F H R one fifty eight, इसका मतलब होता है फीटल हार्ट रेट, यानी कि जो बच्चा है उसका हार्ट रेट कितना है। तो यहाँ पे लिखा है 158 बीट पर मिनट। तो देखिए नॉर्मल जो होता है वो नॉर्मल 120 से 160 तक हो सकता है, तो ये नॉर्मल है। लेकिन जो दसवां हफ्ता होता है उसमें ये बीट 170 तक पहुंच जाती है, जो कि नॉर्मल होती है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद लिखा है बोथ ovaries are normal, दोनों ovaries नॉर्मल हैं। Cervix is normal, cervix भी नॉर्मल है। इसके बाद लिखा है इंटरनल ओस is closed. देखिए इंटरनल ओस क्या होता है, ये pregnancy के समय बंद हो जाती है, तो ये भी नॉर्मल है। यहाँ पे लिखा है NT, तो NT क्या है इसे हम समझ लेते हैं। देखिए NT की फुल फॉर्म न्यूचल ट्रांसलूसेंसी होता है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब एक फ्लूइड फिल्ड सैक, यानी कि एक पानी से भरी हुई थैली होती है जो कि बच्चे के पिछले हिस्से में पाई जाती है, और ये आपको ultrasound में 11 से 14 वीक के बीच में देखने को मिलती है, जो कि नॉर्मल है। यहाँ पे लिखा है नेजल बोन सीन, यानी कि बच्चे में जो उसकी नाक की हड्डी है वो विजिबल है। देन यहाँ पे दिया हुआ है बाय CRL, तो CRL क्या होता है, CRL की फुल फॉर्म होती है क्राउन रम लेंथ। इसका मतलब होता है कि बच्चे के हेड से लेके उसके बटक्स तक की लंबाई। तो यहाँ पे दी हुई है 73 mm, तो इसे हम वीक्स में भी कन्वर्ट कर लेते हैं, जो कि यहाँ पे दी हुई है 13 वीक्स एंड 3 डेज। यहाँ पर हम एक रिपोर्ट और देख लेते हैं जिससे आपको ये अच्छे से समझ में आ जाए। तो यहाँ पे लिखा है uterus में single intra uterine gestational sac with good decidual reaction, यानी कि यहाँ पर एक सिंगल गैस्टेशनल सैक देखने को मिल रहा है या फिर एक पानी की थैली देखने को मिल रही है जो कि uterus के अंदर है, और इसमें अच्छा खासा डेसिडुअल रिएक्शन देखने को मिल रही है, यानी कि इसमें placenta वगैरह अदर ऑर्गन्स भी प्रेजेंट हैं। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है a fetal pole with good cardiac activity, तो fetus में एक पोल क्रिएट हो चुका है जिसमें उसकी अच्छी खासी कार्डियक एक्टिविटी भी देखने को मिल रही है, यानी कि इसमें हार्ट भी डेवलप हो चुका है और इसमें हार्ट बीट भी स्टार्ट हो चुकी है। इसके बाद लिखा है no evidence of sub chronic haemorrhage, तो इसमें कोई भी हैमरेज नहीं हुआ है या फिर कोई भी ब्लीडिंग नहीं हुई है। देन यहाँ पे लिखा है CRL, तो ये बच्चे की लंबाई है जो कि है सिक्सटी टू एम एम। यहाँ पे दिया है N T one point four M M, तो NT क्या होता है हम देख चुके हैं। नेजल बोन सीन्स, तो नाक की हड्डी भी देखने को मिल रही है। इसके बाद लिखा है Ductus Venosus reveals normal flow, तो ये Ductus Venosus क्या होता है इसे भी हम समझ लेते हैं। देखिए बच्चे में एक स्टंट पाया जाता है या फिर एक नली पाई जाती है जो कि placenta से लीवर तक जाती है, और यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ऑक्सीजन की सप्लाई होती है, तो इसे हम कहते हैं Ductus Venosus.
तो यहाँ पे लिखा है Ductus Venosus reveals normal flow, यानी कि इसमें बिल्कुल नॉर्मल फ्लो हो रहा है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। देन यहाँ पे लिखा है two upper limbs and two lower limbs appear normal, यानी कि उसके बच्चे के दोनों हाथ और दोनों पैर बिल्कुल सही हैं। स्टमक बबल विजुअलाइज्ड, यानी कि जो पेट है उसमें एक बबल देखने को मिल रहा है, तो ये भी नॉर्मल होता है। यानी यहाँ पे लिखा हुआ है ultrasound गेस्टेशनल एज, यानी कि pregnancy की एज यहाँ पे लिखी हुई है कि pregnancy को कितना टाइम हो चुका है, तो उसे यहाँ पर 12 हफ्ते और 4 दिन हो चुके हैं इस रिपोर्ट में। देन लिखा है ultrasound expected date of delivery, तो यहाँ पे लिखा है one one two thousand twenty one, यानी कि इस तारीख को बच्चे की डिलीवरी हो सकती है। तो हमें लगता है कि आप सभी को ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके बावजूद भी आपको कोई क्वेश्चन रहता है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे भी आपको हमारी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you very much.